हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। Welcome to Singh study centre. Today our topic is gateway networking devices. आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे gateway, types of gateway, advantage and limitation of gateway, उसके बारे में जानेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले हम देख लेंगे कि Networking devices कौन-कौन से हैं। Networking devices में फर्स्ट है modem, network interface card, repeater, hub, switch, router, bridge and last one is gateway. Repeater, hub, switch and router और ब्रिज, इसके बारे में हमने लास्ट वीडियो में हमने जाना था। वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से चेक कर सकते हैं। Okay friends, let's start the video. Gateway. Gateway जैसे हम मान सकते हैं कि gateway किसी एक घर में अगर पांच मेंबर हैं, उन पांच मेंबरों को अगर आपस में कम्युनिकेट करना हो तो वो कर सकते हैं। बट वही पांच मेंबर अगर अपने नेबर से कांटेक्ट करना चाहते हैं या नेबर से मिलना चाहते हैं तो उनको थ्रू एक प्रॉपर gate के थ्रू, प्रॉपर एक मेन डोर के थ्रू निकल के जाना पड़ेगा। वैसे ही हम समझ सकते हैं कि नेटवर्किंग के अंदर gateway दो डिफरेंट network को कनेक्ट करने के लिए किया जाता है। जैसे यहाँ पे एक लोकल एरिया network है और Internet एक वाइड एरिया network है। वाइड एरिया मतलब WAN network है। उन दोनों को कनेक्ट करने के लिए हम ये बीच में एक gateway यूज कर रहे हैं। Gateway एक hardware डिवाइस है that act as a gate, जो gate की तरह काम करता है। इट में भी रूट router हो सकता है, आपका firewall हो सकता है, server, स्विच और any another networking devices for used for exchanging information, data और एक्स्ट्रा। जैसे मैंने बताया कि हर एक जो Networking devices है या एक network है, उनका लिमिट है एक। जैसे लोकल एरिया network है उसका एक लिमिटेड नंबर ऑफ network है, वाइड एरिया network है उसका भी एक लिमिटेड नंबर ऑफ network है। जो वाइड एरिया network है उसके साथ कम्युनिकेट करने के लिए अगर हम मान लें कि ये सिस्टम वन ने सिस्टम टू ने Internet के साथ कनेक्ट करना है, Internet के साथ कम्युनिकेट करना है, तो उसको एक थ्रू प्रॉपर network के साथ, network devices के साथ निकलना पड़ेगा, उसको हम बोल सकते हैं gateway.
जैसे देख सकते हैं, जैसे एक स्विच है, उसके साथ नंबर ऑफ nodes है, नंबर ऑफ कनेक्शन है उसको दे रखे हैं, उन सब की आईडी आप मान सकते हो। जैसे आप बीच में एक router है तो router की आईडी क्या थी, one ninety two one sixty eight one dot one. Class कौन सी क्लास की आईडी है, ये क्लास बी की आईपी है। तो ये यहाँ पे सिस्टम वन के साथ क्या दिया, one ninety two dot sixty eight dot one dot two. ऐसे ही करके हमने सबको network आईडी बांट रखी है। तो उनका जो कॉमन gateway है वो क्या है, router है। router यहाँ एक gateway का काम कर रहा है। अगर सिस्टम वन को Internet सर्विस प्रोवाइडर के साथ कनेक्ट कॉन्टेक्ट करना है तो उसको gateway चाहिए, gateway के थ्रू निकलना पड़ेगा। gateway क्या करता है, अगर यहाँ से स्विच से या सिस्टम वन से कोई डाटा आया इस पास थ्रू स्विच router के पास पीडीएफ या जेपीजी फॉर्मेट में आया, मान लीजिए जेपीजी फॉर्मेट में आया, बट जो Internet सर्विस प्रोवाइडर है वो वहाँ पे जो है वो पीएनजी फॉर्मेट में समझ समझता है उसको, तो उसको वो उस protocol को कन्वर्ट कर देता है पीएनजी में। जब Internet सर्विस प्रोवाइडर के बाद पीएनजी, तो ये किसको कन्वर्ट करेगा, जेपीजी फॉर्मेट में, इसको शो करने के लिए। या तो हम इसमें एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं जो Internet सर्विस प्रोवाइडर के को को कन्वर्ट करने में हेल्प करेगा। आगे देखते हैं gateway, सेम एग्जांपल जैसे gateway जहाँ पे ये gateway का काम कर रहा है और ये सबको कॉन्टेक्ट कर कनेक्ट करने के लिए यूज़ किया जा रहा है। जैसे ये स्विच है, स्विच के बाद आप यहाँ पे gateway लगा दिया और Internet के साथ ये स्विच को कम्युनिकेट करने में हेल्प कर रहा है। gateway क्या है, एक हार्डवेयर डिवाइस है that act as a gate between two network. Two network के बीच में कम्युनिकेट करने के लिए gateway का यूज किया जा रहा है। It may be router, वो gateway क्या हो सकता है कि router भी हो सकता है, firewall भी हो सकता है, स्विच हो सकता है, server हो सकता है, और any another device that enable traffic to flow in and out of the network. जो ट्रैफिक को इन और आउट करता है उसको बोलते हैं हम gateway. ये पढ़ी लिया, gateway जो hardware act है between two network. It may be router, firewall, server or any another device that enable traffic to flow and in out of the network. Network have a boundary that lim limits communication to device. किसी भी network की एक लिमिटेड एक दायरा है उसका, लिमिटेड हम बोलते हैं कम्युनिकेशन दायरा है उसका, that are directly connected to it.
Due to this if a network want to communicate with device nodes or network outside of that boundary, जो उस लिमिटेड बाउंड्री के बाहर कॉन्टैक्ट करना चाहता है, they require the functionality of gate. उसको क्या चाहिए? Gateway की functionality functionality चाहिए। When one network want to communicate with another, the data packet is passed to the gateway and then router router to the destination through the most efficient path. तो क्या करेगा, पहले वो एक network को अगर कम्युनिकेट करना है किसी बाहर के आउटसाइड network को, तो वो क्या करेगा, थ्रू gateway से कम्युनिकेट करेगा। तो gateway क्या करेगा, उसको थ्रू प्रॉपर थ्रू एक एफिशिएंट पाथ के थ्रू उसने उसको destination पे भेजेगा। एक gateway may also store information about the host network. वो क्या करता है कि जैसे gateway मैंने आपको बताया कि वो एक router की तरह भी काम कर सकता है, तो उसके अंदर सब होस्ट की जो होस्ट की और destination की दोनों की इंटरनल पाथ उसमें ऑलरेडी ऐड होगा कि किस पाथ के थ्रू उसने उस डाटा को भेजना है। Any additional network that are encountered. Gateway एक बेसिकली एक protocol converter है जो कन्वर्ट करता है बे information को, डाटा को जिस लैंग्वेज में आप समझना चाहते हो उस फॉर्मेट में आपको ट्रांसफर करेगा। Gateway are basically a protocol converter, convert information, data or other communication from one protocol to another. An internet gateway can transfer communication between an enterprise network and the internet. Enterprise network मतलब आप आपका लोकल network कोई भी हो सकता है, आप आप लैपटॉप को ले सकते हो, आप मोबाइल को ले सकते हो, आप किसी को भी। Gateway can be used for both WAN and LAN interconnect. Gateway किसमें यूज किया जाता है? WAN और network LAN को इंटरकनेक्ट करने के लिए यूज किया जाता है। Gateway operating on any of the seven layer of open system interconnection model. जैसे मैंने बताया था कि gateway हम router जो है वो gateway का काम भी कर सकता है, स्विच भी gateway का काम कर सकता है। जो भी सिस्टम एक लिमिटेड बाउंड्री के अंदर जो कम्युनिकेशन था उसको अपनी बाउंड्री से आउटसाइड कॉन्टेक्ट करने के लिए यूज किया जाता है, उस सिस्टम को, उस network डिवाइस को हम क्या बोल सकते हैं? Gateway. आगे पढ़ेंगे types of gateway. There are two different types of gateway in communication network which are divided on the basis of direction of data flow. Data flow के हिसाब से हम देख सकते हैं कि gateway को हम दो टाइप से हम डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट कौन सा है? Unidirection, unidirection and second is bidirection. Unidirection जैसे नाम से पता लग रहा है कि ओनली वन वे होगा, इसमें ओनली वन वे होगा। डाटा को हम भेजेंगे, सोर्स जो है जितन जो चेंजेस करना चाहता है उसके अंदर वो चेंजिंग कर सकता है, बट destination address पे उसमें कोई भी चेंजिंग नहीं हो सकती।
These gateway allow to broadcast the data only single direction. जैसे नाम से पता लगता है कि वो ओनली सिंगल डायरेक्शन मतलब ओनली एक ही डायरेक्शन में। All changes are made in the source terminal. जो भी चेंजेस हैं वो सोर्स टर्मिनल में हो सकती है। They are replicated to destination node or application. जो डेस्टिनेशन एड्रेस पे रीड की जा सकती है, पर डेस्टिनेशन एड्रेस पे कोई भी चेंजिंग नहीं हो सकती। But they do not permit any change in the destination node are not replicated in the source node. और क्या होता है, कोई भी चेंजिंग नहीं हो सकती और कोई भी चेंजिंग वो है जो है सोर्स पे स्टेशन पे हम रिसीव नहीं कर सकते। This type of gateway work as archiving tools. Next है वाई डायरेक्शन। वाई डायरेक्शन मतलब सोर्स पे भी और डेस्टिनेशन पे भी हम कोई भी चेंजिंग करेंगे दोनों को रेप्लिकेट हो सकती है, दोनों रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। Y direction gateway are capable to flow the data in both direction. दोनों डायरेक्शन में वो फ्लो कर सकता है डाटा को। In this gateway all the changes are made to be made to the source are replicated in the destination and vice versa. समझ गए आपकी जो भी चेंजिंग है, जो सोर्स पे चेंजिंग होगी वो डेस्टिनेशन पे हम वो चेंज वो रिसीव कर सकते हैं और जो डेस्टिनेशन पे चेंज करेंगे वो हम सोर्स पे रिसीव कर लेंगे। This type of tools are capable to perform all task as synchronized tool. आगे हम पढ़ते हैं advantage of gateway. Gateway use to expand the network. जैसे gateway हम router स्विच किसी को भी हम gateway बोल सकते थे। तो gateway क्या करता है, किसी भी network को एक्सपैंड करने के लिए, उसके network को बढ़ाने के लिए हम gateway का यूज करते हैं। Gateway एक server की यूज भी होता है जो क्या करता है, सिक्योरिटी भी प्रोवाइड करता है हमारे network को। Gateway is a server so it produce some security, जो क्या करता है, सिक्योरिटी भी हमें प्रोवाइड करता है। Gateway are connected two different type of network. Two different type of network मतलब LAN और WAN, दो डिफरेंट network को कनेक्ट करने के लिए हम gateway का यूज करते हैं। Protocol conversion is done. Last में हमने पढ़ा था कि protocol कन्वर्शन उसमें होता है और जिस फॉर्मेट में हमने रिसीव करना है उसी फॉर्मेट में हमें ट्रांसफर करता है। Effectively handle the traffic problem. उसमें क्या है कि ट्रैफिक की जो प्रॉब्लम है, जो ट्रैफिक कोलिजन है, उनको वो इफेक्टिवली हैंडल करता है। And also establish connection between internal network and external network. Internal network मतलब WAN और LAN और एक्सटर्नल मतलब WAN. जैसे हमारा मोबाइल है या लैपटॉप है, अगर उसको हम Internet से कनेक्ट करना है तो हम थ्रू router उसको कनेक्ट कर सकते हैं, तो थ्रू router तो server हम इसको कनेक्ट कर सकते हैं, तो हम तभी इसको बोल सकते हैं gateway.
ये थी उसके एडवांटेज। अब हम डिसएडवांटेज की लिमिटेशन पे चलेंगे कि नॉट एन इंटेलिजेंट डिवाइस। अगर हम इसमें हब यूज, स्विच यूज़ कर रहे हैं या वो ब्रिज यूज़ कर रहे हैं तो ये नॉट एन इंटेलिजेंट डिवाइस ही है, यूज़ होता है। So noise prevention is not done. Gateway में क्या है कि नॉइस प्रिवेंशन की नॉइस को कंट्रोल करना या नॉइस को, जैसे हम लिमिटेड नंबर ऑफ network बढ़ाएंगे तो एक्सपेंड करेंगे तो लिमिटेड नंबर ऑफ हम रिपीटर यूज़ करेंगे या लिमिटेड नंबर ऑफ तो उसमें नॉइस बहुत आती है। उसी प्रकार हम gateway में अगर नॉइस की कोई प्रिवेंशन करने के लिए कोई भी नेट, कोई भी डिवाइस या कोई भी इसमें फंक्शनलिटी एबिलिटी नहीं है। नेवर फिल्टर आउट होता है, इसमें फिल्टर फिल्टर नहीं करता। अगर नॉइस नहीं फिल्टर कर पा रहा तो ये किसी भी डाटा को फिल्टर नहीं करता और वैसा का वैसा इसको ट्रांसफर कर देता है। सो व्हाट कॉस्टली, तो कॉस्टली है क्योंकि gateway router और रिपीटर ये ब्रिज स्विच से काफ़ी कॉस्टली है। Protocol conversation is done as so transmission rate is low. क्योंकि अगर protocol को कन्वर्ट कर रहा है, किसी डाटा को कन्वर्ट कर रहा है जिस फॉर्मेट में हम रिसीव करना चाहते हैं, उस कर वो कन्वर्ट करके हमें ट्रांसफ़र करने में वो क्या करता है, उसकी ट्रांसमिशन जो रेट है वो स्लो हो जाता है। So how so what hard to handle, इसको हार्ड टू हैंडल, इसके लिए काफ़ी मैन पावर भी चाहिए इसको हैंडल करने के लिए, तो ये हार्ड टू हैंडल है, इजी टू हैंडल नहीं है। Thanks for watching my video and subscribe my channel Singh Study Centre. Next video में हम router के बारे में से जानेंगे कि router क्या है। ओके फ्रेंड्स, जय हिंद, जय भारत।